Hello friends, welcome to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मैं हरप्रीत पटेल आज आपको फिर से एक नया टेस्ट बताऊंगा सामाजिक अध्ययन का। और अपना टॉपिक शुरू करने से पहले मैं आपसे चाहूँगा कि जिन लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ वो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें। मेरे चैनल का नाम है Education Purpose और उसका कीवर्ड है E E D U P U R P O C. आप इसे यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। नई वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं अपना आज का mock test. पहला प्रश्न है, एवरेस्ट की चोटी किस देश में है? और पेन और पेंसिल उठा लीजिएगा, देखिएगा आप और लिख के लिखते रहिएगा अपने उत्तर, देखिएगा आप कितने प्रश्न सही कर पाते हैं। बताइए पहला प्रश्न क्या होगा, एवरेस्ट की चोटी किस देश में है? तो आपने अब तक लिख लिया होगा, अगर आपको पता होगा, ये है नेपाल में, नेपाल में है। अगला प्रश्न है, अरावली शिखर की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? बहुत ही आसान सा प्रश्न है, बताइए क्या होगा इसका जवाब। अरावली शिखर की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? आपने लिख लिया होगा इसका जवाब, ये है गुरु शिखर। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बिहार राज्य से किसने नेतृत्व किया? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, तीनों ही बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है, हो सकता है एग्जाम में आ जाए। तो बताइए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बिहार राज्य से किसने किसने नेतृत्व किया? ये किया था कुंवर जगदीश सिंह जी ने। अगला प्रश्न है, अनहैप्पी इंडिया किसकी पुस्तक है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, अनहैप्पी इंडिया किसकी पुस्तक है? तो आपने लिख लिया होगा अब तक, ये है लाला लाजपत राय जी की पुस्तक है ये। अगला बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? बहुत ही सरल सा क्वेश्चन है, बताइए जल्दी से आप। ये थे सच्चिदानंद सिन्हा जी। सच्चिदानंद सिन्हा जी थे अस्थायी अध्यक्ष और, और स्थायी अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी। अगला प्रश्न है, कोलार की खान किसके लिए प्रसिद्ध है? कोलार की खान किसके लिए प्रसिद्ध है, जल्दी से बताइए। कोलार की खान किसके लिए प्रसिद्ध है? आपने लिख लिया होगा अगर आपको आता होगा। कोलार की खान प्रसिद्ध है सोने, गोल्ड के लिए। अगला बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, नवीन जलोढ़ मिट्टी को क्या कहते हैं? बताइए, नवीन जलोढ़ मिट्टी को क्या कहते हैं? तो आपने लिख लिया होगा अब तक इसका जवाब। नवीन जलोढ़ मिट्टी को कहते हैं खादर, खादर कहते हैं, और पुरानी को बांगर कहते हैं। बहुत ही बार पूछा जाता है लेकिन हम लोग ध्यान नहीं दे पाते हैं तो गलती हो जाती है, ध्यान से पढ़िए। आगरे का लाल किला किसने बनवाया? मैंने दिल्ली का नहीं पूछा, आगरे का पूछा है, तो बताइए क्या होगा इसका जवाब। आगरे का लाल किला किसने बनवाया?
तो पता होगा तो आपने लिख लिया होगा, ये बनवाया है अकबर ने, सह अकबर ने बनवाया है, एम्परर अकबर। आगरे का लाल किला और दिल्ली का लाल किला बनवाया है शाहजहाँ ने। सबसे पुराना वेद कौन सा है? बहुत ही आसान सा प्रश्न है, आपको आता होगा। सबसे पुराना वेद है ऋग्वेद। अगला थोड़ा सा कठिन क्वेश्चन है, या टिपिकल समझ सकते हैं। हो सकता है अगर पर्टिकुलर अगर आपने डाटा सही लिखा तो नंबर मिल सकता है, अगर लगभग में लिखा तो हो सकता है नंबर ना दे। तो एटलीस्ट पर्टिकुलर डाटा याद कर लीजिएगा। वर्तमान में से भारत में कितने प्रतिशत वन है? वर्तमान में कितने प्रतिशत वन है? अगर आप क्लियर डाटा लिखेंगे तो कोई गुंजाइश नहीं होगी नंबर कटने की। अगर थोड़ा सा भी कम ज़्यादा होगा तो हो सकता है नंबर कट जाए। तो बताइए अगर आपको पता होगा। ये है इक्कीस पॉइंट तीन चार परसेंट है, एकदम क्लियर डाटा। तो अगर आप हो लिख देंगे इक्कीस इक्कीस परसेंट लगभग, तब भी आपको नंबर मिल सकता है, हो सकता है। तो मेरा mock test यहीं पे ख़त्म होता है। अगर आपको अच्छा लगा हो मेरा mock test तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा।